उत्तर प्रदेश में खौफ का माहौल कायम करने के बाद सांसद बनी phoolan devi का आज जन्मदिन है। यूँ तो phoolan devi का प्रभाव उत्तर प्रदेश और राजस्थान के सीमावर्ती इलाकों में रहा, लेकिन phoolan devi का बिहार से भी खास रिश्ता रहा है। बिहार के पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे Ram Vilas Paswan को phoolan devi राखी बांधती थी। phoolan devi Ram Vilas Paswan को अपना भाई मानती थी। अब जब phoolan इस दुनिया में नहीं है तो बिहार के नेता मुकेश सहनी उन्हें आदर्श मानकर राजनीति करते रहे हैं। दरअसल अस्सी के दशक में उत्तर प्रदेश और राजस्थान में खौफ का दूसरा नाम पर्याय रही phoolan devi का आज जन्मदिन है। चंबल के बिहड़ की डकैत रही phoolan की जिंदगी के कई ऐसे रंग हैं जिसे लोग आज भी जानना और समझना चाहते हैं। जन्मदिन के मौके पर सोशल मीडिया पर लोग phoolan के बारे में अलग-अलग बातें लिख रहे हैं। मल्लाह जाति से आने वाली phoolan devi अब राजनीति में आई तो उस वक्त काफ़ी विवाद हुआ था, लेकिन वह आज भी अपने समाज की राजनीति में आदर्श मानी जाती हैं। 10 अगस्त उन्नीस को जन्मी phoolan devi पर समाज के ऊंची जाति के लोगों ने काफ़ी अत्याचार किया था। आरोप है कि गांव के ठाकुरों ने बंधक बनाकर तीन महीने तक गैंगरेप किया था। जालौन जिले के गांव गोरहा का पुरवा में जन्म लेने वाली phoolan की शादी महज 11 साल की उम्र में पुतीलाल मल्लाह नाम के शख्स से कर दी गई थी। बाल विवाह की शिकार हुई phoolan को ससुराल में पति और परिवार के अन्य लोगों से काफ़ी प्रताड़ना मिलती रही। उस वक्त विक्रम मल्लाह का डाकू गैंग काफ़ी सक्रिय था। गैंग में दो सगे भाई श्रीराम और लाल राम ठाकुर थे। इन दोनों ने बाद में विक्रम मल्लाह की हत्या कर दी और phoolan को अपने गांव बेमही में उठाकर ले गए। आरोप है कि इसी गांव में phoolan devi के साथ गैंगरेप किया गया था। यहां से जब phoolan भागी तो उसने बदले की भावना में अपना ही गैंग बना लिया। बदला लेने के लिए phoolan ने इसी गांव के इक्कीस ठाकुरों की गोली मारकर हत्या कर दी। इसी घटना के बाद phoolan devi डाकू के रूप में चर्चित हो गई। phoolan devi के बारे में कहा जाता है कि गैंगरेप की शिकार होने के बाद अंदर से काफ़ी टूट गई थी। वह मर्दों से नफरत करने लगी थी। हालांकि बदला लेने के लिए उसने समाज के कुछ मर्दों की मदद से ही उसने डकैतों का गैंग बनाया। यही वजह है कि phoolan के समाज के लोग आज भी उसे बहादुर मानते हैं और उसे अपने राजनीति में आदर्श के रूप में देखते हैं। यूं तो phoolan devi का प्रभाव उत्तर प्रदेश और राजस्थान के सीमावर्ती इलाकों में रहा, लेकिन उनका बिहार से खास रिश्ता रहा है। समाजवादी पार्टी की पूर्व सांसद phoolan devi बिहार के चर्चित दलित नेता Ram Vilas Paswan को अपना भाई मानती है। इसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। वायरल तस्वीर में Ram Vilas Paswan को phoolan राखी बांधते हुए दिख रही हैं। इसके अलावा Ram Vilas Paswan भी एक बार इंटरव्यू में बताया था कि वह phoolan को बहन मानते हैं। phoolan devi भी गर्व से सार्वजनिक मंचों पर बताती थी कि Ram Vilas Paswan उनके भाई हैं। इतना ही नहीं, Bihar में सन ऑफ मल्लाह के नाम से प्रसिद्ध मुकेश सहनी भी अब phoolan devi को आदर्श मानने लगे हैं। मुकेश सहनी ने जब उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी वीआईपी का विस्तार करने का प्रयास किया, तब वह phoolan devi का नाम लेकर ही ये कोशिश शुरू की। मुकेश सहनी ने phoolan devi की मूर्ति स्थापित करने की भी बात कही। यानी phoolan devi का भले ही Bihar से डायरेक्ट कोई रिश्ता नहीं रहा, लेकिन राजनीति में आने की वजह से Ram Vilas Paswan के रूप में उसे Bihar से भाई मिले और अब जब वह इस दुनिया में नहीं रही तो मुकेश सहनी आज उन्हीं के नाम लेकर राजनीति कर रहे हैं। हालांकि ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि मुकेश सहनी phoolan devi के नाम से निषाद समाज में कितना सफलता पा पाते हैं। फिलहाल बने रहे Media Darshan के साथ। ये खबर आपको कैसे लगे हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।